हिमाचल वेलफेर सभा रजिस्टर्ड रोपर्ड की तरफ से आज पहला वेक्सिनेशन कैम्प माताश्री बगलामुखी मंदिर गोशाला रोड रोपनगर में लगाया गया जहां पर लोगों को बिलकुल समाजिक दूरी का ध्यान रखते हुए कुरसियों पर बैठाया गया और सभी को कहा गया कि बिना मास्क के कोई भी व्यक्ती नहीं होना चाहिए क्योंकि हमने क्रोना महामारी को भागाना है हिमाचल वेलफेर सभा रोपड इस तरह के कई सामाजिक कार्य करते रहते हैं जिससे की समाज का उधार हो सके हम सभी सदस्य सरकार से विनम्र करते हैं कि हमें रूपनगर में ऐसा कोई बड़ा फंक्शन करना हो तो हमें जगह की बहुत ज़्यादा दिक्कत आती हैं इसलिए क्रिपा करके हमें रोपड में कहीं पर भी कुछ जमीन दी जाए जहां पर हम अपना हिमाचल वेलफेर सभा का कार्याले बना सकें तोकन दिया जाता है और करोना महमारी से लड़ने के लिए जो करकार के नेम हैं उनकी पूरी पालना की जा रही है अब हम अपने संस्था के रोपड पंजाब से आपका फैसला टीवी के लिए सोमराज शर्मा की रिपोर्ट